Next part of their body is thorax. Head के बाद जो नेक्स्ट पार्ट है उनकी बॉडी का वो है थोरैक्स। थोरैक्स के बारे में देखिए, हमको इतना मालूम है कि एम्ब्रायनिक अवस्था में इसमें तीन सेगमेंट्स थी, वो फ्यूज हो गई हैं, फ्यूज नहीं हुई हैं, और अभी भी कितनी सेगमेंट्स हैं, तीन सेगमेंट ही प्रेजेंट है। ठीक है, तो अब थोरैक्स में आ, कितने हिस्से हैं, तीन पार्ट्स होते हैं। एंटीरियर पार्ट मतलब कि जो सामने वाला हिस्सा होगा, मिडिल पार्ट बीचों बीच, और posterior part. Anterior part, middle, posterior. Anterior part को कहते हैं प्रोथोरैक्स, मिडिल पार्ट को कहते हैं मीजोथोरैक्स एंड पोस्टीरियर पार्ट को कहते हैं मेटाथोरैक्स। प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स, मेटाथोरैक्स, ऐसे तीन हिस्से हैं। ईच सेगमेंट मतलब कि प्रोथोरैक्स में भी, मीजोथोरैक्स में भी और मेटाथोरैक्स में भी, हर सेगमेंट के पास each segment has nine pair, मतलब वन पेयर हर किसी के पास होगा। सॉरी, नाइन पेयर कह दिया गलती से। Each segment has one pair of jointed appendages. Appendages लिखा है हाथ या पैर, यानी कि आर्म या लेग क्यों नहीं लिखा होता है, क्योंकि हमें नहीं पता ना वो हाथ है कि पैर है, है ना। वो हाथ भी हो सकता है, वो पैर भी हो सकता है। कई जगह पे आप देखोगे लिखा हुआ है वॉकिंग लेग्स, पर वो उनको हाथ की तरह यूज कर लेंगे तो, है ना। तो each segment has a one pair of walking legs, जिसको हम कहते हैं जॉइंटेड अपेंडेजेस। जॉइंटेड क्यों कह रहे हैं, I tell you. Jointed मतलब वो थोरैक्स से जुड़े हुए हैं वाला जॉइंटेड वर्ड नहीं है। जॉइंटेड मतलब आपस में यहाँ पे आप जब स्ट्रक्चर देखोगे तो वैसे लगेंगे कि मतलब जुड़े हुए हैं बहुत सारे पार्ट्स। तो थोरैक्स जो है वो बना हुआ है एंटीरियर प्रोथोरैक्स का, ये देखिए anterior prothorax also known as prono, pronotum, then mesothorax, then metathorax. ठीक है, तो ये प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स, मेटाथोरैक्स, ये पूरा हिस्सा क्या है, थोरैक्स है। ये था हेड, उसके बाद प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स, मेटाथोरैक्स। हर किसी के पास one one leg, one one pair of leg is present. So each segment has one pair of jointed appendages located ventrally in the body. किस साइड पे लोकेटेड होगा इनकी बॉडी में, वेंट्रल साइड पे लोकेटेड होगा। ठीक है, और each leg consist of five segments.
ये फाइव सेगमेंट्स फोटो में जो यहाँ पे है ना, ये कुछ ऐसे दिखाई देंगे। तो क्या क्या हिस्से हैं देखो, coxa which is the broadest part. आप अगर ड्रॉ बना रहे हो तो आप ड्रॉ के साथ में वहीं पे लिख लीजिएगा लेबलिंग में। Coxa is the broadest part, सबसे चौड़ा हिस्सा कॉक्सा है, सबसे टॉप वाला मतलब शुरुआती हिस्सा। फिर छोटा सा ट्रोकैंटर है, ये एक इकलौते पैर का स्ट्रक्चर है ना, लॉन्ग स्पाइनी फीमर, ठीक है, मतलब फीमर का स्ट्रक्चर में ऐसे क्या होते हैं, छोटे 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 स्पाइन्स प्रेजेंट होते हैं। Long spiny femur is there. Then उसके बाद फोर्थ पार्ट है जो लॉन्गेस्ट पार्ट होता है, टिबिया। एंड फिफ्थ पार्ट है टार्सस, लॉन्ग टार्सस। टार्सस को जब देखें तो इसमें पांच टार्सोमियर प्रेजेंट होते हैं। One tarsomere, two tarsomere, three tarsomere, four tarsomere, five tarsomere. It has five tarsomere. Her insect में ना ये टार्सोमियर की लेंथ अलग-अलग भी हो सकती है। किसी में मान लो ये जैसे पहला टार्सोमियर इसमें बड़ा सा दिख रहा है आपको, किसी इंसेक्ट में हो सकता है उतना बड़ा टार्सोमियर ना हो। एनिमल टू एनिमल ये वैरी कर सकता है ना। एक सेकेंड, ये शिफ्ट कैसे हो गया। Long spiny femur, longest segment tibia, long tarsus with five tarsomere. पांच टार्सोमियर प्रेजेंट होंगे। टार्सोमियर की लेंथ अलग-अलग इंसेक्ट में अलग-अलग हो सकती है, हो सकता है पांचों टार्सोमियर एकदम छोटे-छोटे हों, है ना। उन टार्सोमियर को और क्या कहते हैं, tarsomere are also known as podomere. Tarsomere are also known as podomere. इसमें से जो लास्ट टार्सोमियर होगा उस लास्ट टार्सोमियर को प्री टार्सस कहते हैं। It is also known as pre tarsus. Pre tarsus का स्ट्रक्चर जब आप देखोगे तो इसमें क्लॉ प्रेजेंट है, कुछ ऐसे बहुत जूम करके, मतलब कि क्लोज व्यू दिखा रही हूँ मैं आपको। Each, uh, pre tarsus has one pair claw and inside of this is a structure present. ये देखो, ये क्या है? One pair claw like structure, one pair claw. और ये क्या है? Arolium. Arolium also known as pulvinus, also known as adhesive pad. ठीक है, वैक्यूम पैड की तरह काम करेंगे ये, उसको मतलब चिपक के रहने के लिए किसी सरफेस पे जब उसको चिपक के रहना है तो उसमें हेल्प करेंगे। तो बेसिकली ये कहाँ पे प्रेजेंट है, जैसे लास्ट वाला जो सेगमेंट है ना, प्री टार्सस, ये रहा मान लो, ठीक है, ये लास्ट टार्सोमियर है जिसको आप प्री टार्सस कह रहे हो। So each pre tarsus has one pair claw and one arolium. ये जो स्ट्रक्चर है, each pretarsal has this claw and arolium. Last tarsomere को क्या कहते हैं? प्रीटार्सर। प्रीटार्सस का स्ट्रक्चर जब आप देखोगे तो उसमें क्या प्रेजेंट है? क्लॉ प्रेजेंट है और अंदर की तरफ एक एडहेसिव स्ट्रक्चर समझ लीजिए, वैक्यूम पैड की तरह का स्ट्रक्चर होता है, this one known as arolium. ठीक है, तो ये तो बात हो गई किसकी, वॉकिंग लेग के बारे में, है ना। इसके अलावा क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ तो लेग की बात हो रही है, पाँच सेगमेंट जो प्रेजेंट है। उसके अलावा थोरैक्स में two pair of wings are also present, two pair wings. And in total how many legs were present? Three pair of legs present, two pair of wings are present. Mesothorax has one pair, mesothorax पे एक पेयर विंग होता है, उसको कहते हैं फोर विंग। देन उसके बाद मेटाथोरैक्स हैज वन पेयर, उसको क्या कहा जाता है? हाइंड विंग। हाइंड विंग मतलब जो पीछे प्रेजेंट है, सामने जो प्रेजेंट है वो फोर विंग है, पीछे जो प्रेजेंट है वो हाइंड विंग है। ठीक है, अब फोर विंग और हाइंड विंग में बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं, जो सामने वाला है और जो पीछे वाला है।
फोर विंग के बारे में बात की जाए तो ये लॉन्ग है, ज्यादा थिक है, लेदरी है, ठीक है, पेपरी नहीं है, लेदरी है, है ना, और ओपैक है, ट्रांसपेरेंट नहीं है। किसके बारे में बात हो रही है? फोर विंग के बारे में। ये ज्यादा डार्क इन कलर होता है, डार्क कलर, और जो जिस सिरे से ये जुड़ा होता है ना, वो सिरा कैसा होता है? नैरो होता है, narrow at distal end, narrow at distal end. Distal end पे कैसा होता है ये? नैरो होता है। हाइंड विंग के कंपैरिजन में लार्जर है, larger than hind wing. It is not used for flight, flight के लिए इस्तेमाल नहीं होता है। हाइंड विंग जो है वो कैसे हैं? ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। कैसे होते हैं ये? ट्रांसपेरेंट होते हैं, मेम्ब्रेनस होते हैं, पतले से मेम्ब्रेन जैसे मेम्ब्रेनस होते हैं, ब्रॉड मतलब फैले हुए, थिन, डेलिकेट। हाइंड विंग मतलब पीछे वाले विंग के बारे में बात कर रहे हैं। फोटो में देखो, ये हाइंड विंग है और ये अपर विंग है, फोर विंग। देखो हाइंड विंग यानी जो पीछे की तरफ प्रेजेंट है, हाइंड विंग जो है पीछे की तरफ प्रेजेंट है, ये ब्रॉड होता है मतलब ज्यादा फैला हुआ है, ठीक है, ज्यादा फैला हुआ है, देखो बाहर से फैला हुआ है। और, अ, फोर विंग के बारे में बात करेंगे तो फोर विंग आपको दिखाई देगा कुछ ऐसा, देखो ये डिफरेंस है, ट्रांसपेरेंट है, डेलिकेट है, मेम्ब्रेनस है, पतला सा है, है ना। इसका जो टर्मिनल एंड होता है वो कैसा होता है? ब्रॉड होता है। यहाँ से देखो ब्रॉड है, ज्यादा फैला हुआ है। पर वहीं जब हम लोग इसके बारे में बात कर रहे थे तो ये देखो ये नैरो है, दिस इज नैरो, ब्रॉड। यहाँ हाइंड विंग जो है वो कैसा है? ब्रॉड है, और फोर विंग कैसा है? नैरो है। Broad, transparent, membranous, used for flight.
used for flight. It is smaller. Broad है लेकिन छोटा है साइज में। तो जब बंद होते हैं ना तो फोर विंग पूरे तरीके से हाइंड विंग को कवर कर लेता है, ठीक है, पूरे तरीके से ये फोल्ड हो जाता है। It is folded below the fore wing, fore wing से अंदर छुप जाता है। तो जब आप बंद देखोगे इसका पंख तो आपको जो दिख रहा है वो आउटर वाला यानी कि फोर विंग जो है बाहर की तरफ वाला वो दिखाई दे रहा है, है ना। It is folded below tegmina while resting. और यही आप इसके बारे में बात करेंगे फोर विंग के बारे में। It is not used for flight, it cover the hind wings. Hind wings को क्या करता है ये कवर कर देता है पूरे तरीके से। एक second, not used for flight, cover the hind wings, इसीलिए it is also called as wing cover और टेगमिना और इलिट्रा। इसी को इलिट्रा भी कहते हैं, टेगमिना भी कहते हैं, विंग कवर भी कहते हैं। हाइंड विंग कैसा है? पतला है, थिन है, ट्रांसपेरेंट है, पतला सा मेम्ब्रेनस है। इसका टर्मिनल एंड ब्रॉड होता है, भले ये साइज में क्या होता है, छोटा होता है। और इसमें आप देखोगे दोनों ही विंग्स में हालाँकि देखने को मिलता है नेटवर्क ऑफ फाइन टिब्यूल्स, छोटे-छोटे टिब्यूल्स के नेटवर्क दिखाई देते हैं, उन्हें कहा जाता है नर्व्यू, सॉरी नर्व्यूर कहा जाता है उन्हें, नर्व्यूर, जो प्रेजेंट होते हैं inner side of the lungs पे। They are present on inner side of the lungs. ये दोनों ही विंग्स के रिस्पेक्ट में बात हो रही है, दोनों ही विंग्स में अंदर ऐसे जालीदार नेटवर्क जैसा दिखाई देता है। ये देखो, ये ऐसे जालियाँ दिखाई दे रही हैं ना, तो ये जालियाँ किस क्या कहलाती हैं, नर्व्यूर, नर्व्यूर्स कहलाती हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने थोरैक्स के स्ट्रक्चर में पढ़ा कि थोरैक्स में क्या प्रेजेंट है, पेयर प्रेजेंट होता है, three pair and two pair of wings are present. This is about thorax. Then बात करेंगे एब्डोमेन के बारे में।
एब्डोमेन पोस्टीरियर रीजन है बॉडी का। It is the posterior region of body. Body में कहाँ प्रेजेंट है? पीछे की तरफ प्रेजेंट होता है। ये थोरेक्स से ज़्यादा फैला हुआ होता है। It is broader than thorax. कितने सेगमेंट का बना है? टेन सेगमेंट्स का बना है। ग्यारह थे लेकिन फ्यूज होने के बाद दस बचे हैं। It is consisting of ten segments. ये चिपटा होता है, डॉर्सो वेंट्रली फ्लैट होता है। इसकी बॉडी कैसी होती है? डॉर्सो वेंट्रली फ्लैट होती है, ऊपर से नीचे की तरफ फ्लैट रहता है। एक टिपिकल एब्डोमिनल सेगमेंट में, a typical abdominal segment is enclosed by four sclerites. कैसे? एक डॉर्सल साइड पे होगा, डॉर्सल टर्जम, एक वेंट्रल साइड पे होगा, ventral sternum, and two are lateral pleura या फिर प्लूराइट भी कहते हैं जिसको। तो एक टिपिकल एब्डोमिनल सेगमेंट इस तरीके से चार स्क्लेराइट से इनक्लोज्ड होता है, जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले समझाया भी था, है ना। मेल और फीमेल में एब्डोमेन में बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं, लेकिन सारे डिफरेंसेस हम लोग अभी नहीं पढ़ेंगे, है ना। जब हम लोग रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे ना तब और डिफरेंसेस के बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ बताऊँगी तो काफी थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा। अब देखिए दो चीजों के बारे में बात करते हैं, एनल सर्काई किसे कहते हैं और एनल स्टाइल किसे कहते हैं। एनल सर्काई के बारे में बता दूँ, ये मेल में भी प्रेजेंट है, ठीक है, it is present in male as well as it is present in female. Anal cerci जो है वो मेल में भी प्रेजेंट होता है और फीमेल में भी प्रेजेंट होता है। ये साउंड सेंसिटिव है एंड वाइब्रेशन से सेंसिटिव है। कहाँ पे पढ़ रहे हैं हम लोग? एब्डोमेन में पढ़ रहे हैं, मतलब कहाँ होगा? एब्डोमेन में होगा, बॉडी के पिछले हिस्से में होगा, ठीक है। कहाँ से अराइज करता है? अराइजेस फ्रॉम टेंथ सेगमेंट के टर्गम से अराइज करता है। टर्गम मतलब डॉर्सल साइड वाला। तो ये आपको दिखाई कहाँ पे देगा? डॉर्सल व्यू में आपको प्रॉपर दिखाई देगा ये, है ना, डॉर्सल व्यू में आपको दिखाई देगा। देखो एनल सर्कस ये रहा, मेल और फीमेल दोनों में आपको दिखाई दे रहा है, है ना, मेल और फीमेल दोनों में आपको दिखाई दे रहा है। ये वाला जो फोटो है ए और बी, ये मेल का फोटो है और सी और डी जो है ये फीमेल का फोटो है।
इसमें आप ध्यान दें कि, अ, फीमेल में डॉर्सल साइड पे देख रहे हो ये, तो देखो ये टर्जम है, टेंथ टर्जम है, उसमें से ये अराइज कर रहा है dorsal view, and this one is ventral view. Same A जो है वो डॉर्सल व्यू है और बी जो है वो वेंट्रल व्यू है, ठीक है। सो डायग्राम इसको ध्यान रखना आप। ऊपर वाले दोनों जो है वो मेल के हैं, नीचे वाले दोनों जो है पिक्चर वो फीमेल के हैं। एनल सर्काई जो है, एनल सर्कस कहते हैं एक सिंगल रहने से, प्लूरल रहने से एनल सर्काई कहते हैं। तो ये रहता है वन पेयर, ठीक है, पेयर्ड आउटग्रोथ है। आउटग्रोथ मतलब वो चीज जो बाहर की तरफ ग्रो की है, तो it is paired outgrowth, it is joined to body. कहाँ से निकल रही है? टेंथ टर्जम से निकल रही है, साउंड से सेंसिटिव है और वाइब्रेशन से सेंसिटिव है, तो आप इसको सेंस ऑर्गन के इक्विवेलेंट कह सकते हो। वहीं अगर हम लोग एनल स्टाइल के बारे में बात करें तो एनल स्टाइल केवल मेल में दिखती है, आप ऐसे याद रख सकते हो कि मेल स्टाइल मारते हैं, है ना। तो एनल स्टाइल याद रखने का तरीका है ये, पेयर्ड थिन, ठीक है, पेयर्ड थिन। तो एनल स्टाइल देखो ये रहे, ये डॉर्सल व्यू है, डॉर्सल व्यू में आपको एनल सर्कस दिखाई दे रहा है, है ना, एनल सर्कस दिखाई दे रहा है। और एनल, एनल, अ, एनल स्टाइल जो है ये वेंट्रल साइड से अराइज करता है, ये पेयर्ड है, थिन है, small unjoined outgrowth,
नहीं तो दूसरी जगह देख।
small unjoined outgrowth. ये नाइन्थ स्टर्नम से अराइज करते हैं और पीछे की तरफ चले जाते हैं, दे प्रोजेक्ट बैकवर्ड, बॉडी में पीछे की तरफ। देखो ये सर्कस कैसे है, आउटवर्ड जा रहे हैं ना, इनका पॉइंट कैसे है, आउटवर्ड है, they project outward
आपके हिसाब से चलो ठीक है, मान लेते हैं। मैं ये
and these are projecting backwards of the body. Anal style backward project करते हैं फ्रॉम नाइन्थ स्टर्नम। स्टर्नम मतलब जो वेंट्रल साइड पे होता है, तो ये आपको वेंट्रल व्यू पे ज्यादा क्लियर दिखाई देंगे। फीमेल में एब्सेंट है, फीमेल में नहीं पाए जाते। एनल स्टाइल जो है they are present in males only,
स्क्वाड की कोई कमी नहीं है।
they are present in males only. Small unjoined outgrowth है, बैकवर्ड प्रोजेक्ट करते हैं, नाइन्थ स्टर्नम से अराइज करते हैं, ठीक है। They are sensitive to touch,
और काउंटर पे थे।
they are sensitive to touch.
Ankur, Gurudev और जय अम्बे।
फुल ध्यान देते हैं ग्राहकों के ऊपर फुल।
ठीक है, अब यहाँ पे बहुत सारे अपर्चर प्रेजेंट होते हैं एब्डोमेन में, लेकिन सारे अपर्चर के बारे में अभी हम लोग नहीं स्टडी करेंगे, वरना क्या होगा, कंफ्यूजन हो जाएगा आपको काफी सारी चीजों को लेके। कंफ्यूजन इसलिए कह रही हूँ क्योंकि, अ, रिप्रोडक्टिव पार्ट्स पढ़ने के बाद बताऊँगी तो ज्यादा आसानी से और ज्यादा इजी लैंग्वेज में समझ में आएगा, है ना। तो कुछ चीजें जो NCERT में आप यहीं पे पढ़ोगे, यहीं पे मिलेंगी आपको, लेकिन उसको हम लोग आखिरी में लिखने वाले हैं, तो ऐसे टेंशन नहीं लेनी है। तो हम लोगों ने थोरैक्स के बारे में पढ़ा है ना, उसमें अपेंडेजेस के बारे में, विंग्स के बारे में और एब्डोमेन के बारे में पढ़ा। ये morphology हमने स्टडी करी है। अब उसके बाद बॉडी वॉल के बारे में पढ़ रहे हैं। एक मिनट ना, बॉडी वॉल भी morphology के ही पार्ट में आएगा। अच्छा, उसके पहले हम लोग एंडोस्केलेटन भी देख लें। एंडोस्केलेटन मतलब इंटरनल स्केलेटन, जैसे एक्सोस्केलेटन पढ़ा था कि एक्सोस्केलेटन होता है इनके पास, क्या इनके पास एंडोस्केलेटन होता है, मतलब इंटरनल स्केलेटन होता है? तो हाँ, इंटरनल स्केलेटन होता है। जो काइटिन की प्लेट्स होती हैं वो अंदर की तरफ फोल्ड हो जाती हैं। So it is formed by invagination of, invagination of sclerites, sclerites के इनवेजिनेशन से बनता है, ठीक है, in head and thorax only. Sclerite अंदर की तरफ ना ऐसे इनवेजिनेशन दिखाते होंगे और उससे इंटरनल स्केलेटन बनता होगा। काइटिन की प्लेट्स अराइज करती हैं स्क्लेराइट से, उन काइटिन की प्लेट्स को एपोडीम्स कहते हैं। They are called as apodeme. ये एब्डोमेन में एब्सेंट होते हैं और ये प्रेजेंट होते हैं हेड में, पर हेड का तो, अ, फ्यूज हो गया सारा चीजें, तो ये बेसिकली कहाँ पे प्रेजेंट है, ये केवल थोरैक्स में प्रेजेंट है, ठीक है। They are absent in abdomen. Body wall मतलब कि आप अगर cockroach का बॉडी के बारे में बात कर रहे हो कि इसका जो लेयर है बॉडी का, तो वो क्या-क्या है, सबसे बाहर की तरफ से स्टार्ट करेंगे तो क्यूटिकल है, आउटर मोस्ट लेयर क्या है, क्यूटिकल, है ना। अब क्यूटिकल जो है वो दो लेयर में होती है, आउटर मोस्ट लेयर है लेकिन दो लेयर में होती है। एक होती है आउटर जिसको कहा जाता है एपीक्यूटिकल, और वो किसकी बनी होती है, काइटिन की बनी होती है।
अगर अपन एडवांस देते हैं शक्कर।
जो इनर लेयर है इसमें उसको क्या कहते हैं, प्रोक्यूटिकल।
तो
प्रोक्यूटिकल कहते हैं। ये काइटिन प्लस प्रोटीन की बनी होती है,
दस लाख रुपए की वो लागत मान लो
काइटिन प्लस प्रोटीन की बनी होती है और ये पिगमेंटेड लेयर है। पिगमेंटेड लेयर का मतलब ये है कि इसमें कलर प्रेजेंट होते हैं, ये कलर प्रोवाइड करती है cockroach की बॉडी को। उसके बाद जस्ट नीचे एक लेयर है, उसे कहते हैं, ये हाइपोडर्मिस की लेयर है जो कॉल्यूमिनार एपिथेलियम की बनी होती है, कॉल्यूमिनार सेल्स की बनी होती है।
रात वाले जितने भी लोग काम करते हैं पार्लर
उसके बाद जस्ट नीचे है बेसमेंट मेम्ब्रेन।
वो आप।
बेसमेंट मेम्ब्रेन ये बनी हुई है सिंपल स्क्वैमस सेल्स की। एपिथेलियम के जस्ट नीचे की लेयर होती है, उसे कहते हैं basement membrane. So this is all about the body wall. अब इसके बाद जो खाली हिस्सा आएगा उसे कहेंगे बॉडी कैविटी या फिर सीलोम, क्योंकि ये सीलोमेट है तो बॉडी कैविटी या सीलोम इनमें प्रेजेंट होता है। ठीक है, क्या प्रेजेंट होता है? सीलोम या फिर बॉडी कैविटी प्रेजेंट होता है। तो वो जो बॉडी कैविटी या सीलोम है, because these are true coelomates, they have coelom present, coelom present होता है। और सीलोम को क्या कहते हैं? It is known as haemocoel. क्या कहते हैं? हीमोसील। क्यों इसे हीमोसील कहते हैं? सीलोम को हीमोसील क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये ब्लड फिल्ड सीलोम है, क्योंकि इनके पास ब्लड वेसल्स नहीं होते हैं तो ब्लड यहीं बहता रहता है, है ना, और इसीलिए इसको हीमोलिम्फ भी कहते हैं कि टिश्यू फ्लूइड सीलोम सब मिक्सचर हो गया है। ठीक है, so this is about the body cavity. उसके अलावा एक चीज ध्यान रखेंगे, हमारी बॉडी में लिवर जैसे काम करता है वैसा ही काम इनकी बॉडी में काम करने वाली होती हैं fat bodies. They have fat, fat bodies in their body in gonadal cavity. जहां पर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन प्रेजेंट है उसी एरिया में प्रेजेंट होता है। गोनाडल कैविटी में फैट बॉडीज प्रेजेंट होती हैं जो लिवर की तरह काम करती हैं। ठीक है, so this is all about the introduction. Next class में हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे।